हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे गार्डन में और आज मैं अपने प्लांट की गर्मियों में केर कैसे करें उन्हें पानी और हर चीज कैसे दें ये मैं आपको बताऊंगी अभी सुबे का समय हो रहा है और मैं अभी अपने plant को पानी दे कर हटी हूँ मैंने अपने plant को अच्छी तरह नहलाया है आप देख सकते हैं और मेरे plant को मैंने पानी दिया है यह देख सकते हैं यह tangle heart plant है जो कि मैंने इस गमले में लगा रखा है इसमें विद्या का plant भी लगा हुआ है उपर तुम और नीचे टेंगल हाट लगा रखा है जो कि आप देख सकते हैं हमारे याँ टेंपरेचर जादा होने गर्मी अधिक होने के कारण भी यहाँ पर यह कितनी अच्छी ग्रीन ग्रीन हो रही है यह मैंने अभी इसको पानी से अच्छी तरह नहलाया है और अच्छा पानी दिया है गर्मियों में पोदों की केर करने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप अपने प्लांट को सुबे श्याम पानी दे अगर आपके प्लांट नीचे हैं तो आप अपने प्लांट को पानी दो ट पिंक टर्टल वाइन लगा रखी है जो आप देख सकते हैं भी थोड़े टाइम पहले इसकी कटिंग लगाई है जो कि अच्छी ग्रोथ में हो रही है ये देखिए है और अच्छी हो रही है ये मेरा जो एक मेरा सिंगोनिया का प्लांट ये है ये थोड़ा ग्रीनिश अलग यह देख सकते हैं थोड़ा यलोईश और ग्रीनिश अलग है और यह मैंने नीचे तो इसमें मैंने टर्टल ग्रीन टर्टल वाइन लगा रखी आपको दिखाई देरी होगी ये और ये काफी अच्छी ग्रीन ग्रीन है और इसमें ही मैंने ये सिंगोनिया का प्लांट मेरा गमला है जो कि मैंने ऐसे इसको डेकोरेट किया हुआ है कलर करके यह आप देख सकते हैं यह मेरे बैंबू की वेराइटी है मेरे पास बैंबू की तीन वेराइटियां है यह एक अलग वेराइटी आपको दिखाई देरी होगी यह देखे यह इसमें भी यह देखी सकते है आप इसका पत्ता ना जल चुका है यह मैंने इतनी छाया में रख रखा है फिट भी यह जल चुका है इतनी